तो हाँ, आपका भी प्रोडक्ट यह डैमेज निकल गया या आपको कोई प्रोडक्ट आपको गलत आ चुका है, आपको करना है meesho के customer care se baat डायरेक्टली। आपका प्रोडक्ट चाहे कैसा भी आ सकता है, तो आपको कुछ प्रॉब्लम है, आप जैसे रिफंड इशू, कोई भी इशू हो सकता है, तो आपको क्या करना है, आपको customer care se baat करना है मीशो के इससे। बट इसे कॉल कैसा लगाते हैं वही आपको तरीका नहीं मालूम है, तो आज मैं आपको तरीका बताऊंगा, एकदम नया तरीका बताऊंगा जिससे आप मीशो में आप customer care से डायरेक्टली बात कर सकते हो। कैसा क्या कॉल लगाना है आज के वीडियो में बताने वाला हूँ, तो वीडियो को एकदम ध्यान से देख लीजिए। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगता है और जब आपका कॉल लगता है जब भी चैनल को सब्सक्राइब करना। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेट्स बिगिन। दोस्तों, अगर आपको भी अपने मीशो एप्लीकेशन से किसी अपने customer care को बात करनी है क्योंकि आपका जो भी प्रोडक्ट है वो डैमेज निकल चुका है या कुछ निकल चुका है, तो आप उसे कॉल कैसे कर सकते हो वही आज की वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए सबसे पहले एप्लीकेशन को ओपन कर लेती है। ये देख सकते हो मीशो एप्लीकेशन मेरी ओपन हो रही है, सिंपल से आपकी भी ओपन हो जाएगी, तो आपको एप्लीकेशन ओपन कर लेनी है। देन इसके बाद अगर आपको देखो यह एक ऑप्शन मिल रहा होगा अकाउंट का, सिंपल अकाउंट पर क्लिक कर देना है। अकाउंट वाले ऑप्शन पे आने के बाद सिंपल से आपको क्या करना है, अब यहाँ थोड़ा देखो नीचे स्क्रॉल करना है और आपको क्या करना है, अगर आपकी एप्लीकेशन अपडेट नहीं है तो आपको सबसे पहले तो आपको एप्लीकेशन को अपडेट करना है, अदरवाइज आपको यहाँ से हेल्पलाइन का ऑप्शन नहीं आएगा। देख सकते हो यहाँ मीशो एप्लीकेशन मिलेंगी, तो सिंपल से पहले ये ओल्ड एप्लीकेशन अलग थी तो आपको इसे अपडेट करना है, इसके बाद ही आपको ये ऑप्शन मिलेगा। सिंपल से इसको क्या करना है, आपको यहाँ से अपडेट कर लेना है। देन इसके बाद इसे ओपन कर देना है, तो एक ऑप्शन मिलेगा आपको हेल्प सेंटर का, यहाँ देख सकते हो हेल्प सेंटर का ऑप्शन यहाँ अवेलेबल है। तो सिंपल से हेल्प सेंटर पर आपको क्लिक कर देना है। अगर आपके पास कोई भी ऑर्डर आपने बुक कराऊंगा, आपके पास डिलीवर्ड होगा होगा या आपने रिजेक्ट कराऊंगा तो ये यहाँ दिखने के लिए मिलेगा। मैंने अभी तक कोई ऑर्डर नहीं किया तब भी मैं इसमें customer care se baat कर सकता हूँ, अगर आपने किया है तब भी कर सकते हो। चलिए इसके बाद देखो क्या मेन पॉइंट आता है आपका। देखो सबसे पहले आपको चेंज लैंग्वेज पे क्लिक करके आपका जो भी इंग्लिश है या हिंदी है मराठी वो आपको सिलेक्ट करना है। देन उसके बाद आपको डबल हेल्प सेंटर में चले आना है। आपकी लैंग्वेज सिलेक्ट होने के बाद एक ऑप्शन मिलेगा आपको how do I place order and, तो आपको क्या करना है, कुछ भी नहीं करना है, आपको क्या करना है देख सकते हो अब इस पर क्लिक कर देना है। देन इसके बाद जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो आपको नीचे स्क्रॉल करना है, तो आपको देख सकते हो ये एक नीचे दो ऑप्शन मिल रहा होगा आपको, स्टिल नीड हेल्प, आप चैट के द्वारा आप हेल्प करना चाहते हो या आपको कॉल के इस पर करना चाहते हो। तो सिंपल आपको अगर चैट पर क्लिक करना है तो आप चैट पर क्लिक कर सकते हो, अगर कॉल पर करना चाहते हो तो कॉल पर क्लिक कर सकते हो। तो मैं आपको आज बताऊँगा आप कॉल पर कैसे बात कर सकते हो। तो सबसे नीचे का ऑप्शन आ रहा होगा call me back, सिंपल इस पर आपको क्लिक करना है। देख सकते हो आपके सामने आ जाएगा ये ऑप्शन। उसके बाद नीचे और बोलेगा आपको यूअर कॉन्टैक्ट डिटेल, तो आपका जो भी मोबाइल नंबर एक्टिव है जिस पे आपको कॉल आने चाहिए वो ही आपको यह नंबर डाल देना है, जो भी नंबर है वो डाल देना है। देन इसके बाद नीचे का ऑप्शन मिलेगा आपको कौन सी लैंग्वेज में बात करनी है, इंग्लिश, हिंदी, मराठी, जो भी। तो सिंपल सा मैं यहाँ क्या करूँगा, हिंदी सेलेक्ट कर दूंगा। हिंदी सेलेक्ट करने के बाद आपको कुछ भी नहीं करना है, सिंपल सा यह सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। देख सकते हो यहाँ से एक ऑप्शन आ चुका है, देखो कॉल बैक रिसीव्ड। आपको कुछ देर में आपका देखो यहाँ से कॉल बताएगा। देखो अभी यार टाइम नीचे बता रहा है मुझे सोलह मिनट, सोलह मिनट के अंदर मुझे कॉल आ जाएंगी customer care की तरफ से डायरेक्टली, और जो भी मेरी प्रॉब्लम है ना वो अब तो देख सकते हो स्क्रीनशॉट बाजू में मेरे को कॉल आ चुकी थी बस दो सेकंड के अंदर। तो इस तरीके से आप अपना एक मीशो में customer care se baat कर सकते हो। अगर इससे रिगार्डिंग कुछ भी प्रॉब्लम है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you for watching.